हेलो एवरीवन, तो हम करने वाले हैं लैग्रेंजेस के कुछ और क्वेश्चन। जैसे कि लास्ट वीडियो में आपको मैं लैग्रेंजेस के कॉन्सेप्ट बताया था, जो हम क्या करना है, हमें फंक्शन पता करना है और जो फाई की वैल्यू, दो वैल्यू हमें पता चल जाएगी तो हम लैग्रेंजेस के इक्वेशन में हम रख देंगे, डिफ्रेंशिएशन करके जो भी तीन वेरिएबल होंगे डिफ्रेंशिएशन करके फिर वहाँ से हम वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं ईजिली। तो क्वेश्चन हमारे पास देखो और है एक, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, तो आप ज़रूर ये पढ़ के जाना पेपर में। देखो क्वेश्चन आपके पास है, so that rectangle rectangular solid of maximum volume that can volume, एक minute, volume that can inscribe in a given sphere, sphere की बात करें, is a cube. Sphere की बात कर दिया ना, तो तीन वे, तीन वैल्यू होंगे इसमें, एक्स वाई जेड होंगे। वो कह रहे हैं so that the rectangle sphere is cube. Cube कब होगा? जब तीनों वैल्यू इक्वल आएंगे, एक्स वाई जेड की वैल्यू जब तीनों इक्वल आएंगे तब हम मानेंगे क्या ये ये क्यूब है। ठीक है, तो हमें इससे पता चला, इस क्वेश्चन से हमें इस लैंग्वेज से ये पता चला, देखो रेक्टेंगल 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 बोल दिया उन्होंने, of maximum volume, maximum volume. तो वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, लेंथ ब्रेथ हाइट हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन में, ये चीज़ हो जाएगा। और स्फीयर, स्फीयर की बात किया उन्होंने, तो तीन हमारे पास एक्स वाई जेड है, तो x square plus y square plus z square equal to r square, ये स्फीयर के लिए। अब देखो, अब क्वेश्चन समझो आप। देखो रेक्टेंगल मैक्सिमम वॉल्यूम, वॉल्यूम हमें पता चल गया, हमने बोल दिया जो length equal to two x ले लिया, breadth equal to two y ले लिया और height equal to two z ले लिया। हमने ये लेट कर लिया, अब लेट कुछ भी कर सकते हो, तो length two x two y two z हमने लेट कर लिया। तो यहाँ से जब वॉल्यूम हम इसका निकालेंगे, वॉल्यूम लेंथ क्या होता है, volume length into breadth into height होता है। तो जब यहाँ से हम वॉल्यूम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, एट एक्स वाई जेड। तो ये हमारे पास क्या हो गया, फंक्शन हो गया। ये क्या हो गया हमारे पास, फंक्शन, जिस पर डिपेंड करेगा अभी वो वैल्यू। और स्फीयर कह रहे हैं गिवन स्फीयर, जो चीज़ गिवन होता है ना, जिस पर depend, given a in a sphere, given sphere is a cube. जो स्फीयर आपके पास है वो क्या है, क्यूब है। क्यूब तभी होगा जब एक्स और वाई और जेड की वैल्यू तीनों इक्वल आएंगे। तो बाकी क्वेश्चन हम आगे सॉल्व करेंगे तब आपको समझ में आएगा क्लियरली। देखो तो जो ये वैल्यू है स्फीयर में पता चल गया, तीन वेरिएबल है एक्स वाई जेड, तो तीनों का square, x square y square plus z square और आर स्क्वायर स्फीयर। तो इसे हमने क्या बोल दिया, फाइव बोल दिया। ये हमारे पास फंक्शन है, फंक्शन हमारे पास क्या हो गया, ये फंक्शन हो गया और ये हमारे पास फाइव हो गया। तो अकॉर्डिंग टू lagrange's theorem तो हमारे पास क्या होना चाहिए, फंक्शन होना चाहिए, फाइव होना चाहिए। तो ये रहा आपके पास लैग्रेंजेस में हमने पुट कर दिया। तो लैग्रेंजेस क्या कहते हैं, फंक्शन एक्स वाई जेड जो भी वेरिएबल है उनका और प्लस एफ फंक्शन जिस पे डिपेंड कर रहा हो फाइव वैल्यू, तो और लैम्डा फाइव होता है यहाँ पे फॉर्मूला, जो कि मैं बता चुका हूँ आपको जो लैग्रेंजेस के फॉर्मूले, बाकी पुट कर रहे हैं डायरेक्ट इसमें आप। तो देखो हमारे पास फंक्शन पता चल गया, फाइव की भी वैल्यू पता चल गई। अब क्या करते थे हम इसमें, डिफ्रेंशिएशन करते थे, del del f equal to zero, मतलब एक्स के रिस्पेक्ट में, वाई के रिस्पेक्ट में, जेड के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करके इक्वल टू जीरो पुट करना आपको। तो जब हमने क्या किया, इसको एक्स के रिस्पेक्ट डिफ्रेंशिएशन किया इस वाले पार्ट को, जो आपने इस वाले पार्ट को एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करोगे तो एट एक्स, एक्स तो हट जाएगा, वन आ जाएगा, तो eight y eight y z आ जाएगा। यहाँ से क्या आ जाएगा, बाकी तो जीरो और बाकी टू एक्स लैम्डा आ जाएगा, वही चीज़ लिखा है। वाई के रिस्पेक्ट में करोगे तो वाई वाला पार्ट हट जाएगा, इसमें एक्स जेड बच जाएगा, इसमें टू वाई हो जाएगा, बाकी पार्ट हट जाएगा, लैम्डा से मल्टीप्लाई। सिमिलर जेड के लिए भी करोगे तो वही चीज़ आने वाली है, ठीक है। तो जेड के लिए करोगे तो क्या हो जाएगा, एट एक्स वाई, और इस वाले पार्ट का करोगे डिफ्रेंशिएशन तो इस वाले पार्ट मीन्स जो जेड वाला टर्म है, तो बाकी तो ये तो कांस्टेंट है, ये तो कांस्टेंट है, तो जीरो हो जाएंगे, ये जीरो हो जाएगा जेड के टर्म में, टू जेड लैम्डा। तीन चीज़ पता चल गई। अब देखो कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें कुछ ना कुछ हम अलग चीज़ करना होता है। इसकी लास्ट वाले क्वेश्चन में हमने क्या किया था, सिंपल सॉल्व करके कंपेयर कर दिया था तो वहाँ पे वैल्यू निकल के आ गया था। पर इस क्वेश्चन में हमें एक्स वाई और जेड का मल्टीप्लाई करने का इस इक्वेशन इस इक्वेशन इक्वेशन में, मतलब तीनों इक्वेशन में एक्स वाई जेड की मल्टीप्लिकेशन करनी पड़ेगी। इससे फ़ायदा क्या हुआ, इससे फ़ायदा क्या हुआ वो बताता हूँ। देखो इससे हुआ क्या, जब हमने इसमें मल्टीप्लाई किया एक्स वाई जेड के तीनों इक्वेशन में, तो ये एट एक्स वाई हो गया, ये टू एक्स स्क्वायर लैम्डा हो गया, ये ये eight x y z two y square lambda, ये वैल्यू आ गई कुछ आपके पास। अब देखो, अब यहाँ से देखोगे तो अब ईजिली कंपेयर कर सकते हो, मतलब ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है, ये सब में eight x y eight x y eight x y z तीनों में आ रहे हैं ना। तो देखो तो अब हम कंपेयर कर सकते हैं ना easily, eight x y z x two eight x y z eight x y z, तीनों में सिमिलर आ रहा है, तो अब हम कंपेयर ईजिली तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमने इसका मल्टीप्लिकेशन किया। तो हो सकता था आप पूछते जो मल्टीप्लिकेशन हमने क्यों किया एक्स वाई जेड का, तो क्या हमने क्यों किया इसको, ताकि ये कंपेयर करना ईजिली हो जाए। तो हमने क्या किया, अब इसे इसे ईजिली क्या कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं। तो देखो जब ये कैंसिल हो जाएंगे, ये कैंसिल हो जाएंगे, क्या हो जाएगा, कंपेयर करेंगे तो ये इक्वल इसके इक्वल करा जाएगा। तो हमने क्या किया यहाँ पे कंपेयर कर लिया दोनों का, तो two x square lambda two y square lambda, two से टू कैंसिल, लैम्डा से lambda, x x square equal to y square, तो एक्स अंडर रूट इसका निकालोगे तो एक्स इक्वल टू वाई आ गया। सिमिलर अब इससे और इससे करें सेम चीज़ वो भी आएगा, y plus z y equal to z। और जब इसका फर्स्ट लास्ट वाले का फर्स्ट वाला ये करे तो क्या आ जाएगा, जेड इक्वल टू एक्स आ जाएगा। तो अब हम जो देख सकते हैं क्लियरली, जो तीनों क्वेश्चन को हमने सॉल्व किया तो हमें पता चला एक्स वाई और जेड आपस में इक्वल है। अब देखो तो हमें अब यहाँ पे प्रूफ हो गया जो क्वेश्चन में हमारे पास गिवन था, बोला उन्होंने बोला था जो so that the rectangle solid of the maximum volume that can inscribe in a given sphere is a cube. क्या करना था, ये क्यूब है, ये हमें प्रूफ करना था। तो तीनों आपस में इक्वल आ गए ना, यहाँ पे देखो तीनों आपस में इक्वल आ गए, तो हम बोल सकते हैं क्या है ये जो वैल्यू है, hence rectangle solid is a cube. हमें पता चल गया क्या है, ये क्यूब है, x equal to y equal to z आ गया। आने वाली वीडियो में और क्वेश्चन जो भी इंपॉर्टेंट है जो आपके पेपर में आने वाले हैं वो क्वेश्चन आपको सारे करवा दूंगा मैं, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही था, आने वाली वीडियो में और क्वेश्चन करने वाले हैं। तो take care and bye bye.